मा का प्यार ही कुछ ऐसा है आदी दिने बैग से साल निकाला और वह कुछ सोचने लगा वह सोच रहा था कि पिछली राज जब वह बिस्तर पर जाने से पहले अपना बैग पैग कर रहा था तो उसकी मा कैसे अपना साल लाई थी और उसे बैग में रखने के लिए कह रही थी कैसे उसने कहा था अगर बारिस हुई तो बहुत ठण लगेगी करीब एक घंडे से अधिक समय से ट्रेन एक छोटे स्टेशन पर खड़ी थी ट्रेन में बैठे बैठे आदिद्य का धहर्य जवाब दे रहा था आज जी होकर वह अपनी सीट से उठ खड़ा हो गया वह पता लगाना चाहता था कि आखिर का ट्रेन इतनी देर से एक ही जगह पर क्यों खड़ी है वह अपनी सीट से उठ कर गेट के पास गया उसने बाहर देखा कि यहां तो बारिस हो रही थी फिर आदिद्य वापस अपनी सीट पर जाकर बैठ गया और अपने सीर के नीचे बैक रख कर लेट गया काभी देर बाद उसे धिरे धिरे नीद लगने लगी थी अचानक एक महला ने उसकी बाजू को हिलाते हुए उसकी नेट उड़ा दी वह उटकर बैठ गया उसी बीच उसकी नजर एक अधिर उम्र की महला पर आए गई वो महले कुछले और गंदे कपड़े पहने हुई थी और अपने हाथ में अपना हैंड बैक पकड़े हुई थी ट्रेन स्टेशन से बाहर निकल चुकी थी और अपनी रप्तार पकड़ चुकी थी नीद में आदिद्य को इस बात की तनिक भनक भी नहीं लगी कि कब उसका हैंड बैक उसके सिर के नीचे से फिशल कर नीचे फर्स पर गिर गया था अदिद्य ने पटाक से अपना बैक उस महला के हाथ से ले लिया और चक करने लगा कि कहीं उसका पर्स और अन्य समान गायब तो नहीं है ज्यों ही उसने अपना बैग खोला तो अंदर अपनी मा का सॉल देखकर आश्चरे चके दुरा गया बैग में सारे समान विवस्तित तरेके से रखे हुए थे आदिद्या ने बैग से सॉल निकाला और वह सोथने लगा वह सोथने लगा कि पिसली रात जब वह बिस्तर पर जाने से पहले अपना बैग पैग करा था तो उसकी मा कैसे अपना सॉल लाई थी और उसे बैग में रखने के लिए कह रही थी कैसे उसने कहा था अगर बारिश हुई तो बहुत ठंड लगेगी उसे अच्छी तरह मालूम है कि कैसे वो मा पर नाराज हुआ था और गुसे में सॉल को बैग से बाहर निकाल कर रख दिया था मगर यह सॉल एभी भी उसके साथ था वो मन ही मन सोचने लगा सायथ माने मेरे सोजाने के बाद इसे वापस रख दिया होगा उस वक्त बाद जब आदिया पानी लेने उठा तो उसने देखा कि उसका सरीर तो भुखार से गर्मा हो रखा है खुद को असहाई महसूज करते हुए उसने तुरंद अपनी मा को कॉल किया और बोला मा कल रात तुम मुझे कोछी मेडिसिन का पैकेट देना चाह रही थी इससे पहले कि आदिया अपनी बात पूरी कर पाता उधर से उसकी मा बोल पड़ी बेटा तुम्हारे सिर में दर्द है क्या आदिया कते हाजिर नहीं करना चाहता था कि उसके बुखार के बारे में जान कर उसकी मा बेवज़ा प्रिसान हो इसलिए उसने कह दिया हा मा उसकी मा बोली मैंने तुम्हारे हैंड बैंक के सामने वाली जेब में दवा का पैकेट रखा है तुम उसमें से निकाल कर सिटड़ की एक गूली ले लो और हाँ मैंने पैकेट में बुखार के दवा भी रख दी है सायद कुछ खालो सुनो मैंने तुमारे बैग में एक सेंड्वीच पैकेट भी रख दिया है आदिद्य कुछ घंडे बात सुकर उठा तो पहले से काफी बेतर मसूस कर रहा था जैसे कि वह अपने पैर फैलाने के लिए उठा तो उसकी नजर गलियारे के पास बैटी एक महिला पर पड़ी उसने अपने बच्चे को गोत में ले रखा था खेडकी से ठंडी हवाय आ रही थी उसके सरीर पर फटे पुराने कपड़े इस ठंड से बचाने के लिए ना काफी थे आदिद्य ने गोर से देखा तो पाया कि अरे ये तो वही महिला है जिसने उसे पहले जगाया था और उसका बैग लोटाया था बिना सोचे समझे आदिद्य ने बैग से अपनी मा का सौल बाहर निकाला और ठंड से काम रहे बच्चे को उड़ा दिया उसने देखा कि बच्चा कैसे अब सुकुन से सो गया है आदिद्य सोतने लगा हुआ एक नहीं बलकि दो माताओं के प्यार और सनिय की चादर से लिप्टा हुआ था मा के प्यार की तपिस की कुछ ऐसी है तो दोस्तों आप लोग को मेरी स्टोरी कैसी लगे कमेंट के माद्यम से बताएं और मेरे आगे की स्टोरी सुनने के लिए मेरे चैनल को सस्क्राइब रहें धन्यवाद